नमस्कार, इस वक्त की बड़ी खबर आप देख रहे हैं, बहुत ही दुखद खबर है। बता दें आपको कि पत्रकारिता जगत से एक दुखद समाचार सामने आया है। भारत के एक निडर पत्रकार विनोद दुआ साहब का निधन हो चुका है। विनोद दुआ कुछ दिनों से बीमार चल रहे थे, जिस कारण उन्हें दिल्ली के अपोलो अस्पताल में भर्ती कराया गया था। बता दें आपको कि उनकी बेटी मल्लिका दुआ ने अपने इंस्टाग्राम पर किए गए पोस्ट के ज़रिए इसकी जानकारी दी है। कुछ दिन पहले भी विनोद दुआ की मौत की खबरें सामने आई थी। इससे पहले भी मल्लिका दुआ ने सारी अफवाहों को खारिज करते हुए उसका खंडन किया था। मल्लिका द्वारा ये बताया गया है कि विनोद दुआ का अंतिम संस्कार लोधी शमशान घाट में किया जाएगा। उन्होंने कहा कि अब उनके पिता अपनी माँ के पास हैं, यानी अपनी पत्नी के साथ स्वर्ग में हैं। विनोद दुआ का जन्म वैसे 11 मार्च उन्नीस सौ चौवन को नई दिल्ली में हुआ था। सड़सठ साल के विनोद दुआ के पत्रकारिता जगत में अहम भूमिका रही। उन्होंने दूरदर्शन और एनडीटीवी के साथ कई सालों तक काम किया था। उन्नीस में विनोद दुआ पहले इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के पत्रकार बने, जिन्हें Ramnath Goenka excellence in journalism award दिया गया, सम्मानित किया गया। इसके बाद सन 2008 में उन्हें भारत सरकार द्वारा पद्मश्री से भी सम्मानित किया गया। हाल ही में जून 2017 में विनोद दुआ का को
मुंबई में रेड इंक अवार्ड दिया गया है। आपको बता दें कि इसी साल 2021 में आई कोरोना की दूसरी लहर में विनोद दुआ और उनकी पत्नी पद्मावती दुआ कोरोना की चपेट में आ गए थे, जिस दौरान उनकी तबीयत ज़्यादा बिगड़ गई थी, जिस कारण उन्हें गुरुग्राम के एक अस्पताल में भर्ती कराया गया था। हालाँकि सात जून को विनोद दुआ स्वस्थ होकर घर लौटे, लेकिन उनकी पत्नी पद्मावती का 12 जून को स्वर्गवास हो गया। एनडीटीवी और दूरदर्शन जैसे चैनलों में काम करने वाली मशहूर मीडिया हस्ती विनोद दुआ का आज यानी चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को अस्पताल में निधन हो गया।